नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने महाराष्ट्र के राज्यपाल से अपील की है कि वह सत्यपाल मलिक से सबक ले। मलिक ने साहस के साथ सच कहने की बड़ी हिम्मत दिखाई है। तो राज्य के उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने कहा कि कोरोना इसी तरह बढ़ता रहा तो राज्य सरकार को कठोर फैसले लेने ही होंगे। एक दो दिन में यह निर्णय लिए भी जा सकते हैं। वहीं मुस्लिम महिलाओं की ऑनलाइन नीलामी करने वाली बुली बाई ऐप के मामले में मुंबई पुलिस की साइबर सेल ने एक युवक को हिरासत में लिया है। उधर महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के साथ बैठक में ऑक्सीजन की खपत के अलावा लॉकडाउन का भी मुद्दा उठा है। हम स्थिति पर नजर रखे हुए हैं। इसी बीच 2000 यात्रियों को ले जा रहे कार्डेलिया क्रूज शिप में 67 लोगों के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद इस जहाज अब वापस गोवा से मुंबई भेज दिया गया है। जहाज में सभी संक्रमित लोग भी मौजूद हैं, क्योंकि काफी लोगों ने गोवा के सरकारी संस्थानों में भर्ती होने से इनकार कर दिया है। प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
मेघालय के राज्यपाल सत्यपाल मलिक के ताज़ा बयान के बाद कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने महाराष्ट्र के राज्यपाल से अपील की है कि वह सत्यपाल मलिक से सबक ले। उन्होंने कहा कि मेघालय के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का असली चेहरा देश के सामने बेनकाब कर दिया है और उन्होंने जो कहा वो सच है। किसानों को लेकर इस तरह का असंवेदनशील बयान एक अहंकारी और तानाशाही सरकार का मुखिया ही दे सकता है। हम सत्यपाल मलिक को सच बोलने के साहस के लिए बधाई देते हैं। फिलहाल बीजेपी में किसी में भी नरेंद्र मोदी पर सवाल उठाने की हिम्मत नहीं है। मोदी के कैबिनेट सहयोगी और बीजेपी के सभी नेता मोदी के सामने मौन होकर सिर झुकाते हैं। हालांकि सत्यपाल मलिक में साहस के साथ सच कहने की बड़ी हिम्मत दिखाई दी है। इससे पहले मलिक ने किसानों के आंदोलन और कृषि कानूनों पर भी कड़ा रुख अख्तियार किया था। निश्चित रूप से शहीद किसानों के बारे में मोदी का बयान परेशान करने वाला है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि ऐसा क्रूर, निर्दयी व्यक्ति हमारे देश का प्रधानमंत्री है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास किसानों के लिए खेद महसूस करने का कोई कारण नहीं है। अगर ऐसा होता तो किसानों को भारी ठंड और बारिश में अपनी जान गंवानी नहीं पड़ती। किसानों को खालिस्तानी आंदोलनकारी कहकर उनके रास्तों में कीलें नहीं ठोकी जाती। नाना पटोले ने कहा कि महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को केंद्र सरकार और बीजेपी के इशारे पर काम करना बंद कर देना चाहिए।
बढ़ते कोरोना मरीजों की संख्या को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार चिंतित है। स्कूल कॉलेज बंद करने और लोकल ट्रेन पर पाबंदियां बढ़ाने की चर्चा एक बार फिर से हो रही है। राज्य के उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने इन सब के बारे में एक दो दिन में निर्णय लेने की बात कही। उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल में संक्रमण बढ़ने पर ममता बनर्जी ने लॉकडाउन लगाया है। देश के कई राज्यों में नाइट कर्फ्यू या लॉकडाउन लगाया गया है, लेकिन ये प्रभावी नहीं है। कोरोना इसी तरह बढ़ता रहा तो राज्य सरकार को कठोर फैसले लेने ही होंगे। इस संदर्भ में मुख्यमंत्री जो निर्णय लेंगे वे राज्य के सभी भागों में लागू किए जाएंगे। लोग खाना खाते वक्त, चाय वगैरह पीते वक्त चेहरे से मास्क हटाते हैं, एक दूसरे के सामने आते हैं। इससे कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में इसे टालने के लिए कोई प्रभावी उपाय की जरूरत है। नेताओं को भी नियमों का पालन करना जरूरी है। अगर हम ही नियमों की अनदेखी करेंगे तो बाकियों से नियम पालन करने की अपील करने का कोई मतलब ही नहीं है। मुंबई में मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए विजय वडेट्टीवार ने भी लोकल सेवा को लेकर जल्द ही कड़े फैसले लेने के संकेत दिए हैं। साथ ही कहा है कि एक विकल्प ये हो सकता है कि राज्य के कुछ ठिकानों को कंटेनमेंट जोन घोषित कर वहां प्रवेश बंदी लागू की जाए, भीड़ को पूरी सख्ती से नियंत्रित किया जाए। मुस्लिम महिलाओं की ऑनलाइन नीलामी करने वाली बुली बाई ऐप के मामले में मुंबई पुलिस की साइबर सेल ने एक युवक को हिरासत में लिया है। मुंबई पुलिस ने आरोपी की पहचान का खुलासा नहीं किया है, लेकिन ये जानकारी दी है कि 21 साल का आरोपी युवक बेंगलुरु में इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा है। उसे बुली बाई ऐप के 5 फॉलोअर्स में से एक बताया गया है। अब पुलिस उसे मुंबई ला रही है। उधर दिल्ली पुलिस ने गिटहब प्लेटफॉर्म से एक ऐप के डेवलपर की जानकारी मांगी है। साथ ही ट्विटर को अपने प्लेटफॉर्म से इससे जुड़ा आपत्तिजनक कंटेंट हटाने को कहा है। बता दें कि मुस्लिम महिलाओं और कई राजनीतिक दलों ने बुली बाई ऐप का विरोध किया था। शिवसेना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने इस बारे में ट्वीट के जरिए केंद्रीय IT minister Ashwini वैष्णव से शिकायत भी की थी। इसके बाद मिनिस्ट्री ने बुली बाई ऐप को ब्लॉक कर दिया है। प्रियंका चतुर्वेदी की शिकायत पर मुंबई पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। इसके अलावा दिल्ली पुलिस में एक जर्नलिस्ट ने भी शिकायत दर्ज कराई है। कुछ मुस्लिम महिलाओं के साथ उन्हें भी इस ऐप पर नीलामी के लिए रखा गया था। बुली बाई ऐप को सुली डील्स का क्लोन बताया जा रहा है। पिछले साल जुलाई में सुली डील को लेकर भी काफी विरोध किया गया था। सुली वो टर्म है जिसका इस्तेमाल चरमपंथी मुस्लिम महिलाओं का अपमान करने के लिए करते हैं। इन ऐप्स का मकसद मुस्लिम महिलाओं को प्रताड़ित करना, उन्हें शर्मिंदा करना और नीचा दिखाना है। महाराष्ट्र में कोरोना का संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। तमाम प्रयासों के बाद भी इसकी रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। राज्य में सोमवार को कोरोना वायरस संक्रमण के 12,160 नए मामले सामने आए, जबकि 11 लोगों की मौत भी हो गई है। महाराष्ट्र सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अनुसार मुंबई में कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के 40 नए मामले सामने आए हैं, जिससे महानगर में इस तरह के संक्रमणों की संख्या बढ़कर 300।
हो गई है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक राज्य में मरीजों की संख्या बढ़कर पचास हजार के पार चली गई है। विभाग ने एक बुलेटिन में बताया कि नए मामले सामने आने के बाद राज्य में संक्रमितों की संख्या बढ़कर सड़सठ लाख बारह हजार अट्ठाईस हो गई है, जबकि मरने वालों की संख्या एक लाख इकतालीस हजार पाँच सौ तिरपन हो गई है। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के साथ बैठक में लॉकडाउन का मुद्दा उठा। हर राज्य में लॉकडाउन की परिभाषा अलग-अलग दी गई है। महाराष्ट्र में बेड ऑक्यूपेंसी और ऑक्सीजन की उपलब्धता पर यह निर्भर करेगा। समझिए कि अस्पतालों में 40% बेड ऑक्यूपाई हो चुके हैं और हर रोज ऑक्सीजन कंजप्शन 700 मीट्रिक टन होने की स्थिति पैदा हो जाए तो हमने ऑटोमेटिक लॉकडाउन लगाना तय किया हुआ है। इन सब बातों पर अंतिम निर्णय सीएम उद्धव ठाकरे लेंगे। 2000 यात्रियों को ले जा रहे कॉर्डेलिया क्रूज शिप में छियासठ लोगों के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद इस जहाज को अब वापस गोवा से मुंबई भेज दिया गया है। जहाज में सभी संक्रमित लोग भी मौजूद हैं, क्योंकि काफी लोगों ने गोवा के सरकारी संस्थानों में भर्ती होने से इनकार कर दिया था। हालांकि सभी संक्रमितों को जहाज पर ही आइसोलेट कर दिया गया है। गोवा के स्वास्थ्य मंत्री विश्वजीत राणे ने बताया कि अभी तक कॉर्डेलिया शिप पर सवार 2000 लोगों में से छियासठ कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। ये सभी मुंबई से गोवा आए थे। नए साल के मौके पर गोवा जा रहे इस जहाज के एक क्रू मेंबर के रविवार को कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद कंपनी ने सभी यात्रियों का कोरोना टेस्ट करवाया था। एक अधिकारी ने बताया कि सोमवार देर रात साढ़े ग्यारह बजे इस जहाज को उस समय वापस भेज दिया गया जब संक्रमित पाए गए 27 यात्रियों ने जहाज से उतरने से मना कर दिया। संक्रमित पाए गए छियासठ लोगों में से सिर्फ छह क्रू मेंबर्स ही गोवा में उतरे। क्रूज से उतरने के लिए यात्रियों ने इनकार के बाद दक्षिणी गोवा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ सलाह मशवरा करते हुए जहाज को वापस भेजने का फैसला किया है, वह भी संक्रमित लोगों के साथ। जिन लोगों को आइसोलेशन फैसिलिटी में रखा गया था उन्हें भी जहाज को वापस भेजने से पहले लाया गया। कुछ संक्रमित लोगों के परिवार के सदस्य भी जहाज पर साथ हैं और वे जांच में नेगेटिव पाए गए हैं। ये जहाज आज मुंबई पहुंच जाएगा।
कोरोना संक्रमण की तेज गति ने राजधानी नई दिल्ली को हलाकान कर दिया है। खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल इस संक्रमण का शिकार हुए हैं। भाजपा सांसद मनोज तिवारी के भी संक्रमित होने की खबर है। इसी बीच दिल्ली स्थित इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, जो विमान छूट जाने के बहाने यात्रा के लिए लोगों से पैसे ऐंठता था। उधर central board of secondary education ने कहा है कि वह जल्द ही टर्म टू की डेट शीट जारी करेगा। बता दें कि सीबीएसई और सीआईएससीई और अन्य राज्य बोर्ड 2021-22 की बोर्ड परीक्षा दो चरणों में आयोजित कर रहे हैं। वहीं गांधी को लेकर कालीचरण की बदजुबानी का मामला शांत ही नहीं हुआ कि मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर में भागवत कथावाचक तरुण मुरारी बापू ने कहा कि जो राष्ट्र के टुकड़े कर दे वह राष्ट्रपिता कैसे हो सकता है, मैं उनका विरोध करता हूँ, वह देशद्रोही है। तो पटना के दानापुर क्षेत्र में एक बेकाबू हाईवा टक्कर के बाद पुलिस की जिप्सी पर पलट गया। हादसे में तीन पुलिसकर्मियों की मौके पर ही मौत हो गई। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल के कोरोना पॉजिटिव आने से पंजाब चंडीगढ़ में भी हड़कंप मच गया है। वे पंजाब और उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं। पंजाब दौरे पर उन्होंने कई नेताओं से मुलाकात की थी। इसी बीच भाजपा सांसद मनोज तिवारी के संक्रमित होने की खबर सामने आई है। जहां तक केजरीवाल की बात है तो उन्होंने देहरादून में सभा की थी तो चंडीगढ़ और पटियाला में रैली। नए साल पर वे अमृतसर में धार्मिक स्थानों पर माथा टेकने भी गए थे। सभी जगहों पर भारी भीड़ थी। सैकड़ों लोगों की मौजूदगी के बावजूद केजरीवाल और दूसरे आप नेताओं ने मास्क नहीं पहने थे। केजरीवाल ट्रक यूनियन के धरने में भी गए थे, जबकि पंजाब दौरे के दौरान अरविंद केजरीवाल ने पटियाला में काली माता मंदिर और गुरुद्वारा श्री दुख निवारण साहिब में भी माथा टेका था। इसके बाद वे नए साल के पहले दिन अमृतसर गए थे, जहां उन्होंने श्री राम तीर्थ स्थान में माथा टेका। फिर जालंधर जाकर डेरा सचखंड बल्ला में माथा टेका था। संगरूर से सांसद भगवंत मान केजरीवाल के साथ साथ रहे। पटियाला में रैली के बाद केजरीवाल अगले दिन अमृतसर से होते हुए दिल्ली चले गए, लेकिन उनके साथ बिना मास्क के भगवंत मान ने कई जिलों में रैलियां की। पटियाला के अलावा मोगा समेत कई इलाकों में भगवंत मान ने रैली की थी। इनमें कहीं भी भगवंत मान ने मास्क नहीं पहना हुआ था। दिल्ली स्थित इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया, जो खुद को आंध्र प्रदेश के एक प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय का छात्र बता रहा था और विमान छूट जाने के बहाने यात्रा के लिए लोगों से पैसे ऐंठता था। उसकी पहचान आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के रहने वाले वी दिनेश कुमार के तौर पर की गई है। पिछले चार पाँच साल में वह अब तक सौ से अधिक यात्रियों को ठग चुका है। मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज के पीजी मेट्स हॉस्टल में रहने वाले एक व्यक्ति ने 19 दिसंबर 2021 को शिकायत दर्ज कराई थी कि वह बड़ौदा से दिल्ली हवाई अड्डे के टी थ्री टर्मिनल पर पहुंचा। यहाँ आरोपी ने उससे संपर्क किया और कहा कि वह आंध्र प्रदेश के एक प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय का छात्र है। विश्वविद्यालय का परिचय पत्र दिखाते हुए कहा कि वह चंडीगढ़ से आया है और विशाखापट्टनम का उसका विमान छूट गया है। विशाखापट्टनम के छूट चुके विमान का पंद्रह हजार रुपये का टिकट दिखाते हुए उसने कहा कि उसके पास केवल साढ़े छह हजार रुपये है। बाकी के पैसे उससे यह कहकर लिए कि गंतव्य पर जाकर उसके पैसे लौटा देगा, लेकिन बार बार मांगने के बावजूद जब आरोपी ने पैसे नहीं लौटाया तो शिकायतकर्ता ने पुलिस को संपर्क किया और मामला दर्ज करवाया। आरोपी को सीसीटीवी फुटेज के आधार पर तब पकड़ा गया जब वह दूसरे यात्री को ठगने का प्रयास कर रहा था। सीबीएसई और सीआईएससीई और अन्य कई राज्य बोर्ड 2021-22 की बोर्ड परीक्षा दो चरणों में आयोजित कर रहे हैं। सीबीएसई टर्म वन बोर्ड की परीक्षा समाप्त हो गई है। बोर्ड ने पहले घोषणा की थी कि टर्म वन का परिणाम पास फेल या आवश्यक रिपीट के रूप में जारी नहीं किया जाएगा। यह नतीजे फाइनल परिणाम टर्म टू परीक्षा के बाद उपलब्ध होंगे।
जानकारी के अनुसार Central Board of Secondary Education जल्द ही टर्म टू की डेट शीट जारी करेगा। संभावना जताई जा रही है कि मार्च अप्रैल में आयोजित होने वाली बोर्ड परीक्षाओं के लिए सीबीएसई जल्द ही ऑफिशियल वेबसाइट पर टाइम टेबल पोर्टल पर अपलोड कर देगा। ऐसे में दसवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं को सलाह दी जाती है कि जो छात्र टर्म टू बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वे पोर्टल पर विजिट करते रहें। इसके अलावा स्टूडेंट ध्यान दें कि दसवीं और बारहवीं की कक्षाओं के लिए विभिन्न विषयों के लिए पाठ्यक्रम और क्वेश्चन बैंक भी जारी कर दिए गए हैं। सीबीएसई ने अभी तक टर्म टू बोर्ड परीक्षा के लिए सैंपल क्वेश्चन पेपर जारी नहीं किए हैं। सीबीएसई टर्म टू परीक्षा में वस्तुनिष्ठ और व्यक्तिपरक दोनों प्रकार के प्रश्न होंगे। इसी बीच Council for the Indian School Certificate Examination द्वारा भी सेमेस्टर परीक्षा की तारीखें जल्द ही जारी करने की उम्मीद है। यह परीक्षाएं मार्च अप्रैल में होनी है। वही परीक्षाओं से जुड़ी सूचना के बारे में ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहें। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के खिलाफ अपशब्द कहने वाले महाराष्ट्र के संत कालीचरण महाराज जेल में ही रहेंगे। हालांकि रायपुर जेल में भी कालीचरण महाराज के चेहरे पर किसी तरह का मलाल नहीं दिखा। उल्टे जेल के अंदर जाने से पहले वह चीखे, सारे हिंदू एक हो जाओ। गांधी को लेकर कालीचरण की बदजुबानी का मामला अब तक शांत नहीं हुआ है। जगह-जगह केस दर्ज हुए हैं। अब नरसिंहपुर में भागवत कथावाचक तरुण मुरारी बापू ने महात्मा गांधी को लेकर विवादित बयान दिया है। उन्होंने कहा कि जो राष्ट्र के टुकड़े कर दे वह राष्ट्रपिता कैसे हो सकता है। मैं उनका विरोध करता हूं, वह राष्ट्रद्रोही है। नरसिंहपुर में स्टेशनगंज पुलिस ने तरुण मुरारी बापू के खिलाफ कई धाराओं में मामला दर्ज किया है। सोमवार को छिंदवाड़ा रोड स्थित वीरा लॉन में श्रीमद् भागवत कथा के दौरान तरुण मुरारी बापू ने विवादित बयान दिया। उसने कहा कि महात्मा गांधी न तो महात्मा है और न ही राष्ट्रपिता हो सकते हैं। उन्होंने जीते जी देश के टुकड़े कर दिए, इस वजह से उन्हें देशद्रोही कहा जाना चाहिए। कांग्रेस ने तरुण मुरारी बापू के बयान आने पर आपत्ति दर्ज की, पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन दिया। इस मामले में जिला प्रशासन की ओर से थाना स्टेशनगंज में आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन, पाँच सौ चार, पाँच सौ पाँच के तहत केस दर्ज किया है। हालांकि तरुण मुरारी बापू अब भी अपनी बात पर कायम है। पटना के दानापुर क्षेत्र में बड़ा सड़क हादसा हो गया। एक बेकाबू हाईवा टक्कर के बाद पुलिस की जिप्सी पर पलट गया। हादसे में तीन पुलिसकर्मियों की मौत हो गई, वहीं दो अन्य पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। मौके पर मौजूद लोगों के अनुसार हाईवा ने पुलिस की जिप्सी को पीछे से टक्कर मारी। इसके बाद वह जीप पर पलट गया। हाईवा की चपेट में आने से जिप्सी में सवार पांच पुलिसकर्मी उसमें दब गए। इनमें से तीन की मौत हो गई, जबकि दो गंभीर रूप से घायल हो गए। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि पुलिस की जिप्सी में आग भी लग गई। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे दमकल वाहनों ने आग बुझाई। इस दौरान भारी अफरा तफरी की स्थिति बनी रही। चाहकर भी लोग पुलिसकर्मियों की मदद नहीं कर पाए। बताया गया है कि जिप्सी पटना के गर्दनीबाग पुलिस थाने की थी।
वे कहां जा रहे थे, इस बारे में पूरी जानकारी नहीं मिल पाई है। दुर्घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और वाहन के नीचे फंसे जवानों को निकाला। गंभीर हालत में दो जवानों को अस्पताल ले जाया गया। तीन पुलिसकर्मियों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। मौके पर वरिष्ठ अधिकारी भी पहुंचे। घटना की जांच के आदेश दिए गए हैं। महकमे के आला अधिकारियों ने भी इस मामले में कुछ भी कहने से इनकार किया है। चीन ने भारत के अक्साई चीन इलाके पर जबरन कब्जा कर रखा है और अब वहां पर सड़कों और पुलों का जाल भी बिछा रहा है। सैटेलाइट तस्वीरों से इसका खुलासा हुआ है। तो यमन में ईरान समर्थक हूती विद्रोहियों ने अमेरिका से अपने 1400 के फोर्टी राइफल का बदला लेते हुए सऊदी अरब के हथियारों से जखीरे पर कब्जा कर लिया है। वहीं अफगानिस्तान में तालिबान ने दुकानों पर लगे मॉडल्स के पुतलों को इस्लाम के प्रति अपमानजनक बताते हुए उनके सिर कलम कर दिए। पुतलों के सिर को काटने का आदेश तालिबान सरकार ने दिया है। इसी बीच ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रियासी ने अपने पूर्व जनरल कासिम सुलेमानी को दो साल पहले हुई हत्या का बदला लेने की बात कही। उन्होंने कहा, यदि डोनाल्ड ट्रंप पर कोई मुकदमा नहीं चलता है तो फिर हम बदला लेंगे। उधर कोरोना के बढ़ते मामलों से अमेरिका हैरान है। वहाँ हर छह में से एक व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव है। नए मामले में साठ फीसदी से अधिक मामले ओमिक्रॉन के हैं। इसके बाद अड़तीस से चालीस फीसदी मामले डेल्टा वेरिएंट के हैं। दुनिया भर में इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। पूर्वी लद्दाख के पैंगोंग झील पर पुल बना रहा चीनी ड्रैगन पूरे अक्साई चीन इलाके में भारत के खिलाफ अपनी किलेबंदी को चौतरफा मजबूत कर रहा है। चीन ने भारत के अक्साई चीन इलाके पर जबरन कब्जा कर रखा है और अब वहां पर सड़कों और पुलों का जाल बिछा रहा है। सैटेलाइट से मिली ताज़ा तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि चीन ने लद्दाख के गलवान घाटी में खूनी झड़प के बाद साल 2020-21 के बीच में अपने निर्माण कार्य को बहुत तेज कर दिया है। चीन अक्साई चीन इलाके में न केवल नई सड़कें बना रहा है बल्कि नए पुल बना रहा है। इसके अलावा पुरानी सड़कों को चौड़ा किया जा रहा है। साथ ही चीन इस इलाके में कई वैकल्पिक रास्ते भी बना रहा है। चीन ने अक्साई चीन के कई सेक्टर में इस निर्माण कार्य को चला रहा है। विशेषज्ञों के मुताबिक चीन की कोशिश है कि इसके जरिए अक्साई चीन पर अपनी पकड़ को और मजबूत किया जा सके और साथ ही किसी आक्रामक कार्रवाई की सूरत में भारतीय सेना को तेजी से जवाब दिया जा सके। चीन ने कड़ाके की इस ठंड में भी पूरी लद्दाख में पूरे वास्तविक नियंत्रण रेखा पर अपने साठ हजार सैनिक तैनात कर रखे हैं। भारतीय सेना ने भी चीन को करारा जवाब देने के लिए इतने ही सैनिक तैनात किए हैं। सूत्रों के मुताबिक चीनी सेना ने अपने गर्मियों में ट्रेनिंग लेने वाले सैनिकों को तो हटा लिया है, लेकिन अभी भी साठ हजार सैनिक सीमा पर मौजूद है। भारतीय सेना ने जवाबी कार्रवाई करते हुए राष्ट्रीय राइफल्स को आतंकवाद निरोधक अभियान से हटाकर उसे चौदहवीं कोर के साथ जोड़ दिया है।
यमन में ईरान समर्थक हूती विद्रोहियों ने अमेरिका से अपने 1400 AK-47 rifle का बदला लेते हुए सऊदी अरब के हथियारों के जखीरे पर कब्जा कर लिया है। सऊदी अरब के इस हथियार जखीरे में AK-103 rifle, कई सैन्य वाहन, छोटी नावें और लैंडिंग क्राफ्ट शामिल है। हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में इन सऊदी हथियारों पर कब्जा किया। अमेरिका लगातार हूती विद्रोहियों के खिलाफ सऊदी अरब की मदद कर रहा है, लेकिन यमनी विद्रोहियों की इस कार्रवाई से उन्हें बड़ा झटका लगा है। इसी बीच सऊदी अरब के अधिकारियों ने कहा है कि इस जहाज में अरब सागर में स्थित सोकोट्रा द्वीप के एक अस्पताल से सामान वापस लाया जा रहा था। हूती विद्रोहियों ने सऊदी हथियार जखीरे की तस्वीरें जारी की है। इसमें अमेरिका निर्मित हम्पी समेत दर्जनों सैन्य ट्रैक दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा कई छोटी नौकाएं और दर्जनों AK-103 assault rifle, हजारों गोलियां, बॉडी आर्मर और हेलमेट शामिल हैं। वहीं सऊदी अरब की गठबंधन सेना के प्रवक्ता ने दावा किया है कि इस जहाज पर एम्बुलेंस, चिकित्सा उपकरण, संचार उपकरण, टेंट, सुरक्षा उपकरण आदि उपकरण लदे हुए थे। उन्होंने कहा कि यह जहाज जजान पोर्ट जा रहा था जब इस पर हमला किया गया। हूती विद्रोहियों ने आरोप लगाया है कि सऊदी अरब का यह जहाज शत्रुतापूर्ण उद्देश्यों के साथ उसके यमन के जल सीमा में प्रवेश कर रहा था। सऊदी अरब की सेना ने धमकी दी है कि यमन के विद्रोही तत्काल जहाज को छोड़ दे, नहीं तो वे जोरदार जवाबी कार्रवाई करेंगे। अफगानिस्तान में तालिबान ने दुकानों पर लगे मॉडल्स के पुतलों को इस्लाम के प्रति अपमानजनक बताते हुए उनके सिर कलम कर दिया। सोशल मीडिया में शेयर किए जा रहे वीडियो में नजर आ रहा है कि अज्ञात लोग मॉडल्स के पुतलों के सिर को कलम कर रहे हैं। वहीं कुछ लोग वहां खड़े हैं जो अल्लाह अकबर के नारे लगा रहे हैं। वीडियो में नजर आ रहा है कि जमीन पर कम से कम 10 सिर कटे हुए पड़े हैं। इससे पहले पिछले सप्ताह हेरात प्रांत में दुकानों में लगे पुतलों के सिर को काट देने का आदेश जारी किया गया था। दरअसल तालिबान ने इन पुतलों को मूर्ति करार दे दिया है, जो उनके मुताबिक गैर इस्लामी है। रिपोर्ट के मुताबिक पुतलों के सिर को काटने का आदेश तालिबान सरकार ने जारी किया है, जो इस्लाम की बेहद कड़ी व्याख्या करके उसको देश में लागू कर रही है। तालिबान ने पूरी तरह से इन पुतलों को दुकानों से हटाने के लिए कहा था, लेकिन दुकानदारों ने शिकायत की कि इससे उनका बिजनेस पूरी तरह से ठप हो जाएगा और वे तबाह हो जाएंगे। शिकायतों को सुनने के बाद तालिबानी मंत्रालय के प्रमुख शेख अजीज उर रहमान ने व्यवस्था दी कि केवल सिर को कलम कर दिया जाए। वहीं अफगान व्यापारियों का कहना है कि सिर काटने के बाद भी उनको काफी नुकसान होगा, वह भी तब जब अफगान अर्थव्यवस्था लगभग तबाह हो चुकी है। ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी ने अपने पूर्व जनरल कासिम सुलेमानी की दो साल पहले हुई हत्या का बदला लेने की बात कही है।
उन्होंने कहा कि यदि डोनाल्ड ट्रंप पर यदि मुकदमा नहीं चलता है तो फिर हम बदला लेंगे। 3 जनवरी 2020 को तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के आदेश पर इराक में ईरानी सेना के टॉप जनरल कासिम सुलेमानी पर ड्रोन अटैक हुआ था। इसमें कासिम सुलेमानी की मौत हो गई थी। इस घटना के चलते वैश्विक राजनीति में उबाल देखने को मिला था। अमेरिका और ईरान के बीच तनाव इस कदर बढ़ गया था कि युद्ध की आशंकाएं जताने लगी थी। रियासी ने कहा कि यदि डोनाल्ड ट्रंप और तत्कालीन विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो पर जनरल सुलेमानी की हत्या का मुकदमा नहीं चलता है तो फिर मुस्लिम हमारे शहीद जनरल का बदला लेंगे। ईरान की ओर से सुलेमानी की हत्या के लिए इजराइल को भी जिम्मेदार ठहराया जाता है। कासिम सुलेमानी की हत्या के बाद से ईरान और अमेरिका के बीच रिश्ते बेहद निचले स्तर पर चले गए थे। तब दोनों देशों के बीच युद्ध की आशंकाएं भी जताई जाने लगी थी, लेकिन यह टल गया था। बता दें कि ईरान में कासिम सुलेमानी की मौत की बरसी पर उनके सम्मान में कार्यक्रम किए गए और अमेरिका के खिलाफ प्रदर्शन भी किए गए थे। कासिम सुलेमानी की हत्या के बाद अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र को बताया था कि यह मामला सेल्फ डिफेंस में किया गया था। पूरी दुनिया में एक बार फिर से कोरोना के मामलों में जबरदस्त उछाल आता देखा जा रहा है। इससे यूरोप के देश भी बेहाल है तो अमेरिका में भी हाल बेहद खराब है। यहाँ पर महामारी की शुरुआत से लेकर एक दिन में सबसे अधिक नए मामले सामने आ चुके हैं। 3 जनवरी 2022 को यहाँ करीब 10 लाख मामले दर्ज किए गए हैं, जो एक रिकॉर्ड है। स्थिति को देखते हुए राष्ट्रपति जो बाइडन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस व्हाइट हाउस में महामारी पर नजर रखने वाली कोरोना वायरस रिस्पांस टीम से मुलाकात करने वाले हैं। इस बैठक का मकसद कोरोना के बढ़ते मामलों की वजह का पता लगाना और इसकी रोकथाम के लिए युद्ध स्तर पर कार्रवाई करना शामिल है। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के आंकड़े बताते हैं कि देश में हर छह में से एक व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव है। नए मामलों में 60 फीसदी से अधिक मामले ओमिक्रॉन के हैं। इसके बाद करीब 38 से 40 फीसदी मामले डेल्टा वेरिएंट के हैं। बता दें कि अमेरिका में पहले से ही बूस्टर डोज की इजाजत दे दी गई थी। इसके बाद भी यहां पर मामलों में जबरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। इसके अलावा यहां पर 15 से 18 वर्ष की आयु वर्ग को भी वैक्सीन देने का काम शुरू हो चुका है। अब तक करीब अठहत्तर फीसदी आबादी को वैक्सीन की कम से कम एक खुराक दी जा चुकी है। बावजूद इसके संक्रमितों की संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है। तो देश प्रदेश दुनिया में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।